ये शायद भारत में कई सालों से जर्मन का ब्रांड फोक्सवागन की सबसे चर्चित कार रही है कंपनी की SUV टबलू स्ट्राटेजी के तहत पेश की गई दाइगुन मिट साइज SUV सेगमेंट में आई है जहां मुकावला कभी आसान नहीं होता फोक्सवागन का कहना है कि जर्मन इंजिनरिंग एक बार फिर इस कार की पहचान है अपनी कार के बार में अगर फोक्सवागन के मालिकों को एक चीज सबसे ज़्यादा पसंद आती है वो होती है उसके बिल्कॉलिटी उन्हें इस बात का पूरा परोसा रहता है कि जो कार उन्होंने चुनी है वो सबसे ज़्यादा सेफ है लेकिन बड़ा सवाल ये है क्या नई मेड इन इंडिया टाइगुन उस फरोसे को कायम रखती है Volkswagen की 2.0 भारत परनीती के हिस्से के रूप में कंपनी का मुख्य ध्यान कारों में देशी पुर्जों के इस्तिमाल को बढ़ाना और उन्हें खरीदार के लिए किफायती बनाने पर रहा है भारत के लिए खास त्यार क्या गया MQB A0-IN प्लैटफॉर्म यही सुनिश्चित करता है एक साल से भी कम समय में कार में देश में बने पार्ट का इस्तिमाल 83 फीसदी से बढ़कर 90 फीसदी हो गया है Volkswagen का कहना है कि प्लैटफॉर्म सभी यात्रियों के लिए बहतर सुरक्षा देता है Volkswagen का कहना है कि बड़े हुए लोकल पार्ट के चलते कंपनी अपने MQB A0 प्लैटफॉर्म में भारती जरूरतों के हिसाब से चेंजिस कर पाई है लेकिन साथ ही साथ जो कड़े सुरक्षा नियम हैं ग्रूप के उनका भी पालन पूरी तरह किया गया है MQB A0 इन ने मोनोकॉक को ज़्यादा कठोर बना दिया है जिसकी वज़े से वो जो बिल कॉलिटी का एहसास है वो इस SUVW में भी बरकरार रहता है पाहर हो या अंदर टाइगुन एक ठोज एहसास देती है तो तेहाई कार में हाई स्ट्रेंथ या उच्छ शक्ति वाले स्टील का इस्तेमाल किया गया है महस दरवाजा बन करने पर ही आपको इसका अंदाजा हो जाएगा मनीला अलोए वील्स हो या स्पोटी बंपर्स हर चीज कार को और दमदार बनाती है ये सब एक बढ़िया डिजाइन से शांदार तरीके से मेल खाता है यकीनन ताइगुन अंदर से सक्त और बाहर से खुबसूरत लगती है डूल टोन इंटिरियर्स हो या डैशबोड पर काबन फिनिश स्टेरिंग वील पर बटन्स हो या क्लाइमेट कंट्रोल के लिए केपैसिटिफ टच स्विचेज यहां कुछ ऐसा नहीं है जो आपको एक लो कॉलिटी एहसास देगा स्टेरिंग वील बढ़िया है पकड़ने में शांदार है और पिर चाहे डिजिटल क्लस्टर हो या टस्क्रीन सिस्टम यहां हर चीज आपको सेग्मेंट के दूसरी कारों के मुकाबले एक बहतर एसास देती हैं कैबिन क्वालिटी के मामले में ताइगोन को 40 से जादा सेफ्टी फीचर्स मिले हैं और हमें फोक्सवागन से यही उमीद थी मल्टी कोलिजन प्रेक्स हो या हर यातरी के लिए तीन पॉइंट सीट बेल्ट या फिर आइसोबिक्स माउंट्स ये सब ही स्टैंडर्ड हैं फिर आपको टॉप ट्रिंपर छे एबैक्स मिले जाते हैं और सब कुछ यही आश्वास मिलेता है कि आप एक ऐसी कार चला रहे हैं जो सड़क पर चल रही जातातर कारों से पहतर सुरक्षा देती है और फिर है ये बढ़िया डी एसजी के बॉक्स फोक्स वागन के चाने वालों को ये हमेशा बहुत पसंद आया है और इसने कई सालों से अपने आपको साबित भी किया है अगर आपको कार चलाने में मज़ा आता है तो आपको इससे कोई शिकायत नहीं होगी ताइगोन की बड़िया बिलकॉरिटी का एक और शानदर सबूत जहां तक मजबूती की बात है किसी भी सेग्मेंट की तरह यहां भी वोक्स वागन को हराना आसान नहीं है नए फ्लैटफर्म ने गाहक और कमपनी तोनों के फाइदे का काम किया है इसने एक ऐसी कार दी है जो सक्त है लेकिन जादा छोटे पार्ट के साथ मेंटेन करने में भी आसान है